हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माई चैनल रट होर प्लासेश दोस्तो आज के इस वीडियो में मैंने आपके लिए 20 ऐसे प्रस्ने लेकर आये हैं जिसको देखने के बाद आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा तो आए हम वीडियो को सुरू करते हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा इसी तरह के वीडियो को पाने के लिए तो वीडियो को हम सुरू करते हैं पहला प्रस ने डायो नीसियस किसके राज़ दरवार में भारत आया था। ऑप्शन चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदु सार, असोक या इन में से कोई नहीं हैं। ऑप्शन B, बिंदु सार के दरवार में आया था। अगला प्रस ने भारत का भुगोल नामक पुष्टक के लेखक कौन हैं। ऑप्शन टॉलमी, पलीनी, इन में से कोई नहीं। भारत का भुगोल नामक पुष्टक के लेखक कौन हैं। बहुत बार पुछा एक्जामें। ओप्शन ए टॉल्मी टॉल्मी इसका सही आंसर है अगला प्राशन नेचुरल हिस्ट्री नामक पुष्टक के लेखा कौन है ओप्शन टॉल्मी, हेरोडोटास, प्लीनी या इन में से कोई नहीं ओप्शन सी प्लीनी चीनी यातरी फाहियान किस सासक के राज़ दरवार में भारत आया था ओप्शन रसोक, चंद्रगुप्त मौर्या, चंद्रगुप्त द्यूत्तिय इन में से कोई नहीं ओप्शन सी, चंद्रगुप्त द्यूत्तिय अगला प्राशन, सन युगन भारत कब आया था सन युगन एक बिदेशी यातरी था, वो कब आया था सी, पांसो अठारा इस्वी हेन सोंग किसके सासन काल में भारत आया था बिंदुशार, असोक, चंद्रगुप्त मौर्या या हर्ष बर्धन हेन सौंग एक चिन्य यात्री था, वो किसके साशनकाल में भरत आया था? ओप्शन D, हर्स बर्धन के साशनकाल में आया था अगला प्रस्न देखे किस चिन्य यात्री का भ्रह्मन ब्रितांत स्री यूग की नाम से प्रसिध है? हेन सौंग, खाहियान, सन यूगन या इन में से कोई नहीं किस चिन्य यात्री का भ्रह्मन ब्रितांत स्री यूग की नाम से प्रसिध है? आंसर A, हेन सौंग अगला प्रस्न देखे हेन सौंग के अध्यन के समय नलंदा इन्वर्सिटी के कुलपती कौन थे? रुद्रे, रुद्रभद्रे, सिल्भद्रे या इन में से कोई नहीं खेन सौंग के अध्यन के समय नलंदा इन्वर्सिटी के कुलपती कौन थे? बताईए ओप्शन C, सिल्भद्र थे अगला प्रस्न आपके समन ये रहा उस लेखा का नाम क्या है? जो महमूद गजनवी के साथ भरत आया था अलबरूनी, इबने बतूता, तारानात या इन में से कोई नहीं उस लेखा का नाम बताना है जो महमूद गजनवी के साथ इंडिया आया था ये बहुत बार पुछक चुका है कोशन एकजाम में अप्शन इसका ए सही है, अलबरूनी इतिहासकार था ये अगला प्रस ने भारत की खोज नाम कुछता के लेखा कौन है? डिस्कबरी ओफ इंडिया बुक के राइटर कौन है? तारानात इबन बतूता, अलबरूनी या इन में से कोई नहीं कौन्स ओप्शन सही होगा? डिस्कबरी ओफ इंडिया बुक के राइटर कौन है? ओप्शन C, अलबरूनी अगला प्रस न दखिए कथा कन गई यूर तथा तन गई यूर नामक गरंथ की रचना किसने की थी? अगला प्रास ने, अभी लेखों का अधियायन क्या कहलाता है? इसका उतर आपको खुद बताना है? इसमें ऑप्शन नहीं है, क्या कहते हैं? उत्तर इपी ग्राफिक, अभी लेखों का अधियान इपी ग्राफिक कहलाता है, अगला प्रास ने देखिए, राचिन्तम सीको को क्या कहा जाता है? बताए इसका अंसर क्या होगा? उत्तर आहत सीके कहा जाता है, अगला प्रास ने देखिए, शर्व प्राथम सीकों पर लेख लिखने का कार्ज किसने शुरू किया था? सबसे पहले शीकों पर लेख लिखने का जो काम था, वो किसने शुरू किया था? उत्तर यावन सास को ने किया था, अगला प्रास ने देखिए, समूद्र गुप पे किसका प्रेमी था? मतलब वो किस चीज का सौप की ने था? शत्रेंज, गुड, सबारी, संगीत या इन में से कोई ने हैं? यह भी कोहिशन बार-बार एकजामें पुछता है, रिपिट होते रहता है आंसर सी, संगीत का वो सोकिंग था अगला प्रास ने देखिए, रोमन सिक्के कहां से प्राप्ट हुए हैं? रोमन सिक्के कहां से प्राप्ट हुए हैं? उस अस्थान का नाम बताना है आपको उत्तर, अरिक मेडू, और अरिक मेडू जो है फुदू चेरी के निकेट में हैं, वहीं प्यास-पास में जिस काल में मनुस्य ने घटनाओं का कोई लिखित बीवरन उदत नहीं किया, उसे क्या कहते हैं? उत्तर, प्रागैति हासिक काल कहते हैं अगला प्रसन देखिए, गौतम बुध का जैन में कब हुआ था? गौतम बुध का जैन में कब हुआ था? 563 इसवी पूर्वे, 463 इसवी पूर्वे, 363 इसवी पूर्वे, 363 इसवी पूर्वे या इन में से कोई नहीं कौन सो ओप्शन सही है? ओप्शन ए, 563 इसवी पूर्वे अगला प्रसन देखिए याजूर्वेद पढ़ने वाले क्या कहलाते हैं? याजूर्वेद पढ़ने वाले क्या कहलाते हैं? अप्शन है कधवरियू, अधवरियू, सधवरियू या इनमें से कोई नहीं कौन्स ओप्शन सही होगा ओप्शन B अधवरियू कहलाते हैं अगला प्रस्ण आपके सामने ये रहा जैन धर्मे का प्रारंभिक इतिहास किसे से ग्यात होता है ये आखरी प्रस्ण है ओप्शन हेल्थ सुत्रे, कल्प सुत्रे, अल्प सुत्रे या इनमें से कोई नहीं जैन धर्मे का प्रारंभिक इतिहास किसे से ग्यात होता है इसका ओप्शन B सही है कल्प सुत्रे से ग्यात होता है जैन धर्मे का प्रारंभिक इतिहास धन्यवाल अच्छा लगा वीडियो तो लाइक सेयर और सब्सक्राइब जरूर करें